संत बाबा राम सिंग महाराज के पार्थिव शरीर के दर्शन के लिए दूर दूर से लोग पहुँच रहे हैं आपको बता दे कि बाबा जी का अंतिम संस्कार 12 बजे करनाल के गुर्द्वारा सींगडा में किया जाएगा जिसके चलते सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है बाबा जी की अंतिम समाधी के लिए पांच फूट की जगह भी तैयार कर ली गई है यहां हम आपको बता दे कि संत बाबा राम सिंग महाराज ने किसान आंदोलन के चलते शहादत दे कर किसानों की आवाज उठाई है उन्होंने हाल ही में आत्महत्या कर ली थी जिनका आज शुक्रवार को बारा बजे अंतिम संसकार किया जाएगा जिसमें देश विदेश से श्रधालू पहुँच रही है बाबा जी की शहादत को याद किया जा रहा है संत महात्माओं ने जानकारी देते हुए बताया कि बाबा राम सिंग महाराज के चाहने वाले दूर दूर तक है और उनका हरिद्दे हर किसी व्यक्ति के लिए पसीज जाता था वह किसी का दुख दर्द देख नहीं सकते थे जिसके चलते उन्होंने अपनी शहादत दी है फिलाल बाबा जी के अंतिम संसकार की सभी तैयारियां पूर्ण कर ली गई है और बारा बजे बाबा जी का अंतिम संसकार किया जाएगा बाबा जी जड़ी संसकार किता जाएगा किने बजे किता जाएगा बाबाई दा सकार दा समा 12 में दा रख्या गया है तो बाबाई दा पाबन शरीर दरवार सहब तो 12 मजे इतल आंदा जाएगा उना नू जड़ा है अगन पेड कीता जाएगा संगता देश दी देश दी भी बोचन गी जिनना लक्षा नू लएके मापुर्शा ने डि वड़ी शहीदी दीती है तो संगता नू आप समझेना चाहिएगा है कि उना ने किसाना दुख ना वेख देया हुया आपना बल्दान दिता है तो हर पासे हर किसान नू जागना चाह यहनुन गरणन जाओं है कि सरकार नूमी उना ने यहीएपील कीती है क्य सरकार किसाना दा हक जो किसान मांग रहे हैं लास्ट न नने बढ़ कुछ या जिड़े लेटर सामने लास्ट या बाबा जिने जो अपने लेटरा वेख भी और वी यह लिह लिखया क्या कि सरकार उन तो दा हक जी में बनदा है ओमेदे में राजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज